तो खुद गुजरात की हूँ और 2002 के दंगों की साक्षी भी हूँ। मैंने देखा है किस तरीके से आर्मी को रोक दिया गया, 3 दिन तक आर्मी को प्रवेश नहीं करने दिया गया और साथ में नरेंद्र मोदी उस टाइम पे वहाँ पे मुख्यमंत्री थे और उन्होंने कहा था ये तो क्रिया की प्रतिक्रिया है। बीजेपी के हालात ऐसे थे कि बीजेपी की लाल गाड़ी वाली बत्तियाँ देख के लोग उनको दौड़ा देते थे, मिनिस्टरों की गाड़ियाँ दौड़ा देते थे। तब पता लग रहा था कि अब 2002 2001 के जो भूकंप है उसके बाद इनकी सत्ता जाने वाली है, इसीलिए उन्होंने वोटों का पोलराइजेशन करने के लिए नरेंद्र मोदी को बुलाया और नरेंद्र मोदी ने अपनी आरएसएस वाली मनुवादी मानसिकता को चलते हुए उन्होंने प्लान किया और प्लान करने के बाद ये साबरमती एक्सप्रेस का जो कोच है उसको मैं कह रही हूँ और ये इसके हमारे पास एविडेंसेस भी है कि जलवाया और उसके बाद लोगों की भावनाओं को भड़काने के लिए इस तरीके से उन लोगों ने 28 तारीख के बाद 1, 2 और 3 उस दंगे कराए।
हमारे साथ हैं वोहरा जी, जो एडवोकेट हैं और अपना चैनल भी चलाती हैं। अभी इन्हीं से कुछ जान लेते हैं। मैम, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट पे लगातार उंगलियां उठ रही हैं, उठा पटक चल रही है, जिस तरीके से जो हर फैसले के बाद क्लीन चिट मिल जाना, कहीं क्लीन चिट मिल जाना, नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी न होना, मगर वहीं जो है ऑल्ट न्यूज़ के जुबैर हैं उनकी गिरफ्तारी हो जाती है, उमर खालिद जैसे हैं उनको अभी तक यूएपीए के तहत अंदर डाल दिया जाता है, कोई भी हक अधिकार की बात करता है तो उसको अंदर डाल दिया जाता है। ये जुडिशरी सिस्टम किस तरीके से काम कर रहा है उसका थोड़ा सा बताएं।
दरअसल आज के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो जो न्यायपालिका है वो बिल्कुल ही निष्क्रिय हो गई है, या तो कहा जाए कि न्यायपालिका जो एक स्वतंत्र इकाई है और जिसको अपनी एक प्रभुता बना के रखनी चाहिए उसके विपरीत वो काम कर रही है। जैसा बता अभी आपने रिसेंटली देखा 24 तारीख को जो जजमेंट आया 24 जून को 3 बेंच की जजेस ने जाकिया जाफरी की पिटीशन में सिर्फ उन्होंने मांगा क्या था, उन्होंने तो यही मांगा था ना कि एसआईटी ने जो भी क्लीन चिट दी है नरेंद्र मोदी और उसकी टीम को, और उस जो एसआईटी की टीम को रिपोर्ट के अंदर जो उसने क्लीन चिट दी है उसके फैसला दिया जाए। तो ये फैसला देने में सुप्रीम कोर्ट को या तो हाँ बोलना था या ना बोलना था, क्लीन चिट बराबर है या नहीं है। पर उससे परे उससे ऊपर जाके उन्होंने इस तरह से जजमेंट दिया कि नरेंद्र मोदी की सरकार को बदनाम करने वाले लोगों के सामने भी एफआईआर दाखिल किए जाए और उसकी वजह से जो मानवाधिकारी हमारी जो मानवाधिकारी एक्टिविस्ट है तिस्ता सेतलवाड़ जी, BR Shri Kumar ji को और संजय भट्ट को, जो इन लोगों के ऊपर भी एफआईआर दाखिल कर दी गई और भी दूसरे लोगों के ऊपर एफआईआर बनाने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। तो ये कैसा जजमेंट है? ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट को डिस्क्रिशनरी पावर है, उनके पास बहुत सारे वाइड पावर है, पर वाइड पावर का मतलब ये तो नहीं कि आप अपने आकाओं को खुश करने लगे।
अब तो हालात ऐसे हो गए कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस महत्वाकांक्षी हो गए हैं। अब उनको अपनी रिटायरमेंट के बाद भी दूसरी प्लेसमेंट चाहिए होती है, इसीलिए वो सरकार के सामने झुक जाती है और सरकार के सामने फैसले नहीं करती है। और जिस तरीके से नुपुर शर्मा के मामले में चला, आपने देखा कि पूरे विश्व में नुपुर शर्मा के मामले को लेकर भारत देश की बदनामी हुई, उसका नाम खराब हुआ, उसके बावजूद भी उसकी गिरफ्तारी के लिए एक लफ्ज़ नहीं बोला जा रहा है। और जिस तरीके से बुलडोज़र के ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाने से मना कर दिया। लोगों के आज लोग जाएं तो कहाँ जाएं। एक न्यायपालिका थी जिसके ऊपर सबकी नज़र थी और सब चाहते थे कि न्यायपालिका शायद हमारे साथ खड़ी रहेगी, पर आज जिस तरह से फांसीवादी ताकतें और देश के अंदर फैली हुई हैं और फांसीवादी ताकतों की वजह से देश के अंदर जो अन्याय चल रहा है, वो अन्याय का मिटाने का जो सोर्स था सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सब लोग भी अब फांसीवादी होते जा रहे हैं और इस वजह से जो जजमेंट्स आ रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ सरकार को खुश करने के लिए ही किए जा रहे हैं।
मैम, एक सवाल और ये है, जिस तरीके से 2002 दंगे हुए उसमें मोदी जी को क्लीन चिट मिल गई, लेकिन निचली अदालत में तो उनके ऊपर कोई मुकदमा चला ही नहीं था, ना ही उनकी कोई पेशी हुई थी। जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस आता है तो क्लीन चिट मिल जाती है। ये इसको किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि लोगों के अंदर भी सवाल है बहुत उमड़े हुए हैं कि किस तरीके से फैसले आ रहे हैं।
देखिए, जहाँ तक कि क्लीन चिट का सवाल है, मैं तो खुद गुजरात की हूँ और 2002 के दंगों की साक्षी भी हूँ। मैंने देखा है किस तरीके से आर्मी को रोक दिया गया, 3 दिन तक आर्मी को प्रवेश नहीं करने दिया गया और साथ में नरेंद्र मोदी उस टाइम पे वहाँ पे मुख्यमंत्री थे और उन्होंने कहा था ये तो क्रिया की प्रतिक्रिया है, मतलब दंगे भड़काने के लिए उन्होंने एक आवाज़ दे दी, एक आग लगा दी और उसके बाद उन्होंने मिलिट्री को भी नहीं आने दिया और उन्होंने खुद इस तरह से बड़े ऑफिसर्स की मीटिंग करके बोल दिया कि भाई जो हो रहा है होने दो। और बहुत अहम बात है कि इन लोगों को, दंगाइयों को ये कैसे पता चला कि अगर 5 दुकानें हैं तो 5 दुकानों में से बीच वाली दुकान मुस्लिम की है या दूसरे नंबर की दुकान मुस्लिम की है। मतलब ये उनका पूरा सोचा समझा एक साजिश थी, तय करके आए हुए थे कि जहाँ जहाँ पे मुस्लिमों की दुकानें हैं, मुस्लिमों के घर हैं, उनको टारगेट किया जाए। और जिस तरीके से ये 2002 के दंगे हुए हैं, वो अभी अमित शाह जी ने कहा कि हमारे दाग धुल गए, पर मैं कहना चाहती हूँ दाग धुले नहीं है, बल्कि ये दाग छुपा लिए गए हैं। आपने सुप्रीम कोर्ट की सहारा लेके अपने ऊपर के दाग छुपा दिए हैं। और जो नरेंद्र मोदी की भूमिका है उस पर तो उस टाइम के अटल बिहारी वाजपेयी ने भी कहा था कि आप राजधर्म अपनाइए और राजधर्म में सबको एक नज़र से देखा जाना चाहिए, परंतु यहाँ पे जो ये एक प्रैक्टिकल करने आए थे, इससे पहले मैं आपको याद दिला दूं 2001 के अंदर गुजरात के अंदर बहुत भूकंप आया था और उस भूकंप के अंदर हजारों लोगों को बहुत नुकसान हुआ था, जान मान हानि का नुकसान हुआ था। और उस टाइम पे बीजेपी के हालात ऐसे थे कि बीजेपी की लाल गाड़ी वाली बत्तियां देख के लोग उनको दौड़ा देते थे, मिनिस्टरों की गाड़ियां दौड़ा देते थे। तब पता लग रहा था कि अब 2002 2001 के जो भूकंप है उसके बाद इनकी सत्ता जाने वाली है। इसीलिए उन्होंने वोटों का पोलराइजेशन करने के लिए नरेंद्र मोदी को बुलाया और नरेंद्र मोदी ने अपनी आरएसएस वाली मनुवादी मानसिकता को चलते हुए उन्होंने प्लान किया और प्लान करने के बाद ये साबरमती एक्सप्रेस का जो कोच है उसको मैं कह रही हूँ, और ये इसके हमारे पास एविडेंसेस भी है कि जलवाया, और उसके बाद लोगों की भावनाओं को भड़काने के लिए इस तरीके से उन लोगों ने 28 तारीख के बाद 1, 2 और 3 उस दंगे कराए और उस दंगे के अंदर सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी के दिमागी उपज है। और जिस तरीके से ये दंगे हुए हैं उससे हर कोई कह सकता है कि this are the state sponsored violence. State ने इसको जेनोसाइड कराया और स्टेट ने ही इसके अंदर मतलब पूरा पूरा भाग लिया है। मिलिट्री को रोक देना, फिर क्रिया के सामने प्रतिक्रिया की बात कर देना, पुलिस वालों के सामने कहना कि तुम्हें कुछ एक्शन नहीं लेना है, पूरे के पूरे मॉब को खुलेआम छोड़ देना, और उसके अंदर ट्रेनिंग दी गई कि किस किस तरह से पेट्रोल पंप बनाए जाए, किस तरीके से पेट्रोल पंप फेंके जाए। ये सब क्या था? ये सब आरएसएस ने पहले से प्री प्लान किया हुआ था। उनको मालूम था कि 2001 के भूकंप के बाद इन्होंने जो प्रशासनिक निर्णय लिए या जो ये फेल हुए उसके बाद इनकी सरकार जाने वाली थी, तो अपनी सरकार को लाने के लिए इन्होंने हिंदूवाद का एजेंडा खड़ा कर दिया और निर्दोष मुस्लिमों के घर जला दिए, दुकान जला दिया, उनको पायमाल कर दिया। और इस तरीके से उन्होंने हिंदू मुस्लिम की राजनीति की जो नींव रखी 2002 में, उसी राजनीति की नींव के चलते तहत अभी आपने देखा नुपुर शर्मा ने किस तरह से मोहम्मद पैगंबर जनाब साहब के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी दी। इतनी आपत्तिजनक टिप्पणी दी है कि पूरे विश्व में भारत देश की थू-थू हुई है, पूरे देश विश्व में भारत देश बदनाम हुआ है। उसके बावजूद भी आज दिन तक भी नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी नहीं होती है। और उसके अलावा जो कानपुर में नुपुर शर्मा की जो उसने स्टेटमेंट दिया, जो विवादास्पद स्टेटमेंट था, उसकी वजह से जो कुछ भी कानपुर में हुआ और जो कुछ भी प्रयागराज में हुआ, तो उन्होंने आफरीन बानो का घर तोड़ दिया, पूरा का पूरा बुलडोजर चला दिया। मतलब एक तरफ, अब दूसरी मैं आपको उदाहरण देती हूँ, अभी ये जो अग्निपथ के ऊपर जो बिहार के और बाकी राज्यों के लड़कों ने आंदोलन किए, उनके घर तो किसी ने नहीं तोड़े। वो भी तो अपने आंदोलन कर रहे थे ना, उनको तो बहुत प्रेम से आंदोलनकारी बताया जाता है। और जब अगर कोई मुस्लिम आके अपना आंदोलन करता है तो उसको आतंकवादी बता दिया जाता है, उसका घर तोड़ दिया जाता है। तो ये कैसी दोगली नीति है? आज के परिप्रेक्ष्य में ऐसा लगता है कि जैसे हम एक आज़ाद देश में नहीं रह रहे हैं, परंतु हम एक डिक्टेटरशिप में रह रहे हैं, हम एक फांसीवाद में रह रहे हैं और इस वजह से देश के लोकतंत्र बिल्कुल खतरे में है। और लोकतंत्र खतरे में होने के साथ साथ हमें न्यायपालिका से जो उम्मीदें थी, न्यायपालिका को जो अपना रोल करना चाहिए था, न्यायपालिका अपना रोल नहीं कर रही है, सही तरीके से निभा नहीं रही है। अब न्यायपालिका से रिटायर होने के बाद एक जज अगर राज्यसभा का मेंबर बनता है तो उससे हमें क्या समझने का? न्यायपालिका के जो हाई कोर्ट के जजेस हैं वो अब कोई फैसले नहीं लेते हैं। जहां फैसले सरकार के सामने लेने होते हैं तो उसके बदले वो लोग सरकार के फेवर में फैसले लेते हैं, या तो फिर उनकी ऐसी पिटीशन है जो सरकार के विरुद्ध होती है उनको दबा दिया जाता है, उनको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है, उनके ऊपर सुनवाई नहीं होती है। और इस तरीके से ये लोग जो जजेस है वो एलिवेट होते हैं। अभी हम बताएं, हम एक हमारे गुजरात के जज अभी हाल ही में एलिवेट हुए हैं, उन्होंने आरक्षण के बारे में बोला था कि corruption and reservation has stalled the progress of India. अब उनको एलिवेट करके भेज दिया गया। अब जो आरक्षण के बारे में इतनी उनके ये विचार रखते हैं और बाद में उनको उनके इस स्टेटमेंट को हटा देना पड़ा अपने जजमेंट में, और जो जजमेंट वो डिलीवर कर रहे थे उस जजमेंट में ये बोलने की ज़रूरत भी नहीं थी, तो एक्सपंज करना पड़ा उनको। और उसके बाद आज वो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज है। अगर सुप्रीम कोर्ट के जज होते हुए उनके सामने अगर कोई भी पिटीशन आरक्षण की आएगी तो वो क्या हाल करेंगे वो तो हम सब समझ ही रहे हैं और समझ सकते हैं। तो मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट यूनिट है, जुडिशरी एक अलग इकाई है। लोकतंत्र के चार स्तंभ है और चार स्तंभों में से सबसे मजबूत अगर कोई स्तंभ है तो वो जुडिशरी है। पर आज जुडिशरी के ऊपर प्रश्न क्यों उठाए जा रहे हैं? क्यों? क्योंकि जुडिशरी अपना काम ठीक से नहीं कर रही है। और इसके साथ ही मैं तो ये कहूँगी कि हमें जुडिशरी में बदलाव लाने की जरूरत है। आज जिस तरह से कॉलेजियम सिस्टम चल रहा है, कॉलेजियम सिस्टम क्या है? ये तो मेरे तेरे वाली नीति है, जो मेरा है वो आ जाएगा ऊपर और जो मेरा नहीं है वो वापस चला जाएगा। यहाँ पे आज SC ST OBC के कितने जजेस है, अगर हम काउंट करें तो गिनती पे 2, 4, 5 जजेस मिलेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि इस तरीके से जो भारत देश चल रहा है, आज भारत देश के हालात बहुत खराब है, बद से बदतर होते जा रहे हैं। इस तरह के हालात हमने दुनिया में आज तक कभी नहीं देखे थे भारत देश की। और भारत देश की बदनामी भी हो रही है। और जिस तरीके से ये गोदी मीडिया चला रहा है भारत देश के प्रधानमंत्री का नाम लेके मोदी मोदी करके, परंतु ये सिर्फ और सिर्फ बकवास चलाते हैं, ये सिर्फ गोदी मीडिया इसको हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं। पर मैं तो एक बात जानती हूँ, एक रूल ऑफ ग्रेविटी होती है, gravity of law. Gravity of law का मतलब होता है गुरुत्वाकर्षण का नियम। इस नियम से जो जितना ऊपर जाएगा उसको एक ना एक दिन नीचे आना ही पड़ेगा। अब आज नहीं तो कल कभी तो इनका पाप का घड़ा फूटेगा। अब ये जाकिया जाफरी की जो पिटीशन थी, उन्होंने उसने ये कहा था कि 2002 के दंगे में SIT, वो भी सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है, इस SIT ने जो निर्णय दिया, जो क्लीन चिट दिया, उसके बारे में फैसला कीजिए। अब उसके बारे में फैसला करने के बदले उन्होंने क्लीन चिट तो दे ही दी, उसको तो बहाल किया ही किया, साथ साथ में उन्होंने मोदी सरकार को बदनाम करने वाले जो लोग हैं सो कॉल्ड ऐसे कह के उनके ऊपर FIR दर्ज की गई। और इसी के तहत हमारी जो मानव अधिकार की जो हमारी एक्टिविस्ट है तिस्ता सेतलवाड़, BR Shri Kumar और संजय भट्ट, इनके ऊपर भी FIR दाखिल कर दी गई, औरों के ऊपर भी शायद FIR दाखिल हो जाएंगी। तो कहने का मतलब ये है कि आपके जुरिडिक्शन में था कि आपको सिर्फ ये तय करना था कि SIT ने बराबर निर्णय किया कि नहीं किया, उसके ऊपर जाके ठीक है आपके पास पावर है, बहुत बड़े बड़े पावर है, जुडिशियल डिस्क्रिशनरी पावर होते हैं, आप यूज़ कर सकते हो, पर ये कैसा कि जिसको सुना भी नहीं गया, जिसको समझा भी नहीं गया, जिसको बुलाया भी नहीं गया, उसके सामने आपने ऑर्डर पास कर दिए। ये तो नेचुरल जस्टिस का खुलेआम भंग होता है ना। तो ऐसे ऐसे जजेस अगर हमारे देश में अगर निर्णय देंगे तो कैसे ये देश चलेगा, समझ नहीं आ रहा है। बहुत बहुत तकलीफ हो रही है, बहुत दुख हो रहा है और बहुत गुस्सा भी आ रहा है कि हम किस तरीके से इस देश में रहें, बहुत मुश्किल हो रही है।
इसका समाधान क्या है मैम? ये सब चीज़ें तो सभी लोग बोलते हैं, मगर समाधान क्या है?
देखिए, समाधान तो यही है कि सुप्रीम कोर्ट में से ये कॉलेजियम सिस्टम निकाल देना चाहिए। और जैसे हम देखते हैं कि हाई कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में कौन जज बनता है, जो ऑलरेडी जज होते हैं उनके बेटे, भाई, भतीजे, ये सब आके जज बन जाते हैं। एक ब्राह्मण तबका बना हुआ है जिसने अपनी जगह बना रखी है, वही लोग उनको एलिवेट करते हैं। और जो सुप्रीम मतलब जो गुजरात हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहा है वो जज बन जाते हैं। फिर जज बनने के बाद उनको पता है कि भी हाँ फेस वैल्यू चलती है, तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। अगर आपने किसी को हाई कोर्ट का जज बनाया है तो उसको दूसरे जज कोर्ट्स में भेजिए, दूसरे स्टेट्स में भेजिए। सपोज करो अगर गुजरात हाई कोर्ट का अगर कोई सीनियर एडवोकेट जज बनता है और उसी हाई कोर्ट में वही मतलब जज बनता है जिसमें उसने प्रैक्टिस की हुई है, तो वो तो फेस वैल्यू देखेंगे ही ना, और देखते भी है, ऐसा होता भी है, हम उसके भुक्तभोगी हम जानते हैं। और इसी तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में जो कॉलेजियम चल रहा है उसको बदलना पड़ेगा, उसके सामने आप मूवमेंट करनी पड़ेगी, आवाज़ उठानी पड़ेगी कि क्यों SC ST OBC minority और के लोग मतलब सुप्रीम कोर्ट में जज नहीं बन सकते, इनका प्रभुत्व खत्म करना पड़ेगा। जो सुप्रीम कोर्ट में एक प्रभुत्व चल रहा है उसको सरेआम खत्म करना पड़ेगा। ये मैं समझती हूँ यही उसका सॉल्यूशन है।
चलिए, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मैम। तो अभी हमने एडवोकेट वोरा जी थी, रत्ना वोरा नाम है इनका, गुजरात हाई कोर्ट में एडवोकेट हैं और इन्हीं से हमने जाना किस तरीके से जुडिशरी सिस्टम काम कर रहा है, किस तरीके से फैसले दिए जा रहे हैं, किस तरीके से लगातार ऐसे ही लोगों की गिरफ्तारियां हो रही है जो हक अधिकारों की बात करते हैं, जो रोडों पे उतरते हैं, सड़कों पे उतरते हैं, लोगों की SC ST minority शोषित पीड़ित और ऐसे वंचित लोगों की बातें करते हैं, उन्हीं पर जो है शिकंजा कस दिया जाता है, उन्हीं पर जो है उन्हीं को हिरासत में ले लिया जाता है, चाहे वो तिस्ता सीतलवाड़ा हो, चाहे वो जुबैर हो, ऐसे ही लोगों की जो है गिरफ्तारियां हो रही हैं। लेकिन उसी मामले में अगर दूसरी ओर देखें तो नुपुर शर्मा जैसी जो इतनी बड़ी अभद्र टिप्पणी करने के बावजूद जो है खुलेआम सरेआम घूमती है और उसकी कोई गिरफ्तारी नहीं होती, ऊपर से सिक्योरिटी और दी जाती है। तो आप देख लीजिए किस तरीके से देश में सिस्टम और सत्ता में बैठी सरकार काम कर रही है।